इस, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे Zimbabwe women versus Ireland women's के बीच जो मैच होगा उस मैच में आप कौन सा टीम क्रिएट करोगे ड्रीम इलेवन में, ठीक है। Small league plus grand league दोनों का कॉम्बिनेशन इस वीडियो में आपको मिलेगा, ध्यान से वीडियो देखना और डेफिनेटली इस मैच के साथ साथ अगले मैचेस के लिए कवरेज अपडेट डेमो टीम के लिए जुड़ सकते हो टेलीग्राम। कुछ दिन बाद दोस्तों A C A men's T twenty भी स्टार्ट होगा, उसका भी कवरेज मैं लाऊंगा कहाँ पे, टेलीग्राम पे। तो आपको जुड़ना है टेलीग्राम, इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड, अ, सिर्फ डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। देखो मैं एक और बात यहाँ पे बताऊंगा, कंप्लीट फ्री टीम है, जुड़ सकते हो। जो टीम आपको शेयर करता हूँ मैं भी उसी टीम से खेलता हूँ, बट अगर आप सर्च करके ज्वाइन होने जाओगे तो आप फेक ग्रुप में जा सकते हो जहाँ से आपको शायद पैसा चार्ज कर ले वो लोग, ठीक है। अब आते हैं इस मैच के एनालिसिस में। साढ़े चार में ये मैच इंडियन टाइम स्टार्ट होने वाला है। हरारे स्पोर्ट्स क्लब 135 140 यहाँ पे ऑन एन एवरेज बन जाते हैं। आपको पता है वुमेन्स क्रिकेट में स्लाइटली रन कम बनता है compare to men's cricket, keep it in mind. Ireland के प्लेयर्स ध्यान देना प्रोबल बैटिंग में, ये ना आयरलैंड की बेस्ट बैटर है। इनका टी ट्वेंटी I में सत्ताईस का एवरेज है, छिहत्तर मैच में सत्रह सौ प्लस रन। इन्होंने रिसेंटली ओडीआई में सेम टीम के अगेंस्ट हुआ था, ये पाँच टी ट्वेंटी I का सीरीज होगा, ठीक है। और इससे पहले तीन ओडीआई का सीरीज हुआ था जिम्बाब्वे और श्रीलंका के, सॉरी जिम्बाब्वे के साथ आयरलैंड का। तो उसमें दोस्तों इन्होंने 42 और पैंसठ रन बनाया। अच्छी प्लेयर है दोस्तों, जिम्बाब्वे ने बहुत ही बढ़िया फाइट किया, स्पेशली हमने दो दफ़ा देखा आयरलैंड का बैटिंग कोलैप्स होते हुए सीरीज़ में, ठीक है। तो इनका बैटिंग के ऊपर हम लोग ट्रस्ट नहीं करेंगे, बॉलर्स के ऊपर ट्रस्ट कर सकते हैं, कुछ बॉलर्स। क्या एमी हंटर लेना चाहिए दोस्तों? देखो ये ना वीक ही करते हुए दिखेंगी, और वुमेन्स क्रिकेट में आपको पता है टी ट्वेंटी I में अगर अटैकिंग क्रिकेट खेला ओपोनेंट तो इनके विकी को पॉइंट्स मिलेगा, कीप it in mind. चौबीस का एवरेज है टी ट्वेंटी में, पच्चीस मैच में पाँच सौ चार रन। रिसेंटली दोस्तों ओडीआई में इन्होंने बहुत खास बैटिंग नहीं किया, एक में थर्टी सिक्स किया था जहाँ पे ये ओपन कर रहे थे, बाकी मैच में इक्कीस और एक, बट वन डाउन ये फ्लॉप हुए थे, ओपन करते हुए अच्छा खेला। एक और बात, इन्होंने रिसेंटली टी ट्वेंटी I में अड़सठ बनाया स्कॉटलैंड के खिलाफ और दस बनाया। ये अब पे अभी ओपन करेंगे तो ये not a bad choice, decent differential pick रहेंगे इस मैच में। क्या ओला प्रेंडरगिस्ट को आपको लेना चाहिए दोस्तों? देखो ये वन डाउन प्लेयर है, अच्छी प्लेयर है, इक्कीस टी ट्वेंटी I का एवरेज है, बट ये क्वालिटी प्लेयर है। ओडीआई में लास्ट मैच में इकतालीस बनाया, ये पंद्रह में ये रनआउट थी, इसमें बैटिंग नहीं मिला। उससे पहले टी ट्वेंटी I इन्होंने किसके खिलाफ खेला था? स्कॉटलैंड के खिलाफ, जहाँ पे पार्ट टाइम बॉलिंग किया था इन्होंने। डिलैनी को क्या लेना चाहिए? देखो ये बॉलिंग और बैटिंग दोनों से पॉइंट्स देंगी। रिसेंटली ओडीआई में इन्होंने हर मैच में एक आधा विकेट निकाल गया। टी ट्वेंटी में नाइन्टी सेवन मैच में सिक्सटी सेवन विकेट, बॉलर है दोस्तों, डेथ में भी आ सकती है, कैप्टनसी कराएंगी। फिलहाल मेरे हिसाब से सेफ है, रख लो। सोफी मैकमोहन, इनका ना बैटिंग ऑर्डर स्लाइटली नीचे है। देखो यहाँ पे वन डाउन ओला पेंडरगिस्ट, फिर लॉरा, फिर सोफी। सोफी डोमेस्टिक में बहुत ज़्यादा बॉलिंग करती है, बट रिसेंटली इंटरनेशनल में इन्होंने बॉलिंग बहुत कम कराया। फिलहाल मैं नहीं लूँगा। लास्ट फाइव इनिंग्स इनका कुछ खास नहीं है। टी ट्वेंटी में दस जीरो तेईस।
और डोमेस्टिक में देखो जीरो विकेट एक विकेट, ये डोमेस्टिक ओडीआई में। लुइस लिटिल, क्या इनको लेना है? डोमेस्टिक में बॉलिंग करती है, इंटरनेशनल में थोड़ी कम करेंगी, फिलहाल मैं नहीं लेने वाला लुइस लिटिल को, ठीक है, अपनी टीम में। बैटिंग भी नीचे है। आयरलैंड के लिए कमाल की प्लेयर है और देखो सत्ताईस केवल टी ट्वेंटी में सत्ताईस मैच में चालीस विकेट, मैसिव होता है नाइन्टी टू ओवर्स में। रिसेंटली एक विकेट ग्यारह रन, अठारह चार विकेट, एक विकेट छब्बीस चार, एक विकेट, कमाल की प्लेयर है, मस्ट पिक। और ये आपके लिए ना एकदम से सीधा कैप्टन वाली पिक है, ठीक है, आयरलैंड कैली। क्या डेमसी को हम लोग लेंगे? ये ना ग्रैंड लीग चॉइस है। सोलह टी ट्वेंटी में दस विकेट, बट रिसेंटली इन्होंने टी ट्वेंटी में एक मैच में जीरो विकेट, एक मैच में एक विकेट। ये ना आपको दो से तीन ओवर दे सकती है बॉलिंग से, ठीक है, उसमें विकेट मिल सकता है। ये टीम से जो कैप्टन बनेंगे ना वो है कारा मुरे, थर्टी सिक्स मैच तेईस विकेट, रिसेंटली ओडीआई में छः विकेट सीधा, एक विकेट और तीन विकेट, कमाल की फॉर्म में थी। उससे पहले स्कॉटलैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी में भी अच्छा बॉलिंग किया, एक मैच में ना इन्होंने जीरो विकेट निकाला और एक मैच में दो विकेट निकाला। अच्छी खासी डिफेंशियल प्लेयर रहेंगी दोस्तों कारा मुरे, ठीक है। अवा कैनिंग, अलाना डेंजल, क्या इनको लेना चाहिए दोस्तों? देखो अवा कैनिंग के बारे में मैं इतना आपको बता सकता हूँ दोस्तों कि ये प्लेयर ना कभी कभार दोस्तों विकेटलेस जाती है, बट बेसिकली बहुत ही अच्छी बॉलर है। एक विकेट है, जीरो विकेट, दो विकेट, ये ना इकोनॉमिकल भी है, बहुत अच्छा लाइन लेंथ है, पेसर है, उन्नीस मैच में दस विकेट है टी ट्वेंटी में, ले सकते हो, स्ट्रॉन्गर टीम से बिलोंग करती है। डलजेल का दोस्तों टी ट्वेंटी में सिर्फ दो मैच में तीन विकेट, जैसे कि ओडीआई में सरगेंट डिफेंशियल पिक थी, वैसे ही दोस्तों टी ट्वेंटी में दोस्तों अलाना डलजेल आपके लिए डिफेंशियल होंगी, एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, जीरो, तीन, ठीक है। यहाँ पे रेबिका स्टोकल फिलहाल मैं नहीं लेने वाला अपनी टीम में। ली पॉल का अगर बात करूंगा दोस्तों चौंतीस टी ट्वेंटी में तेईस विकेट है इनका, not a bad choice, but इन्होंने रिसेंटली ओडीआई में बॉलिंग ही नहीं कराया इस सीरीज से पहले, और स्कॉटलैंड के खिलाफ टी ट्वेंटी में ये नहीं खेले थे, तो फिलहाल मैं इनको नहीं लेने वाला हूँ, ठीक है, ली पॉल को। ओके, लॉगरन नहीं लूँगा। फ्रेया सरगेंट ये अगर खेलती है तो ले सकते हो, इन्होंने टी ट्वेंटी में तीन मैच में दस ओवर में दो विकेट और रिसेंटली ओडीआई में एक तीन दो, और यहाँ पे शायद तीन विकेट और एक विकेट ना अगेंस्ट इनके साथ हुआ था, मतलब जिम्बाब्वे के खिलाफ जो ओडीआई सीरीज हुआ था उसमें हुआ था, और स्कॉटलैंड के खिलाफ दो विकेट दो विकेट। इन्होंने ओडीआई करियर में रिसेंटली देखो एक तीन दो दो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिया और टीम ना इनको बैक भी करते हैं दोस्तों, इवन इनसे डेथ में भी बॉलिंग कराते हैं। ये अच्छा लॉजिकल पिक रहेगा मेरे हिसाब से तो, ठीक है। जॉर्जिया डेम्पसी फिलहाल मैं अपनी टीम में शायद दोस्तों रख लूँ, अगर इन्होंने नंबर ऑफ नंबर चार पाँच बॉलर खेला। अगर देखो ये टीम जो आयरलैंड टीम है ना, ये बेसिकली दोस्तों आपको दिखेगा कि छः से आठ बॉलर तक यूज़ करते, छः तो यूज़ करेंगे हंड्रेड परसेंट, सात से आठ बॉलर यूज़ कर लेते हैं। टी ट्वेंटी में सोलह मैच उनचालीस ओवर दस विकेट, देखो ओवर कंप्लीट नहीं है, सोलह मैच में सिर्फ उनचालीस ओवर। रिसेंटली ओडीआई में जीरो एक जीरो, उससे पहले टी ट्वेंटी में जीरो और एक, ठीक है, ओवर कंप्लीट नहीं कराती है, ये प्रॉब्लम है। जिम्बाब्वे वुमेन इन्होंने भी दोस्तों बहुत ज़्यादा बॉलर यूज़ करना है दोस्तों, ठीक है।
जिम्बाब्वे से अगर देखोगे तो मैरियनी मुसोंडा, इन्होंने अच्छा स्टार्ट निकाला एक आधा मैच में, इकतालीस रन का एक नॉक भी खेला था अगेंस्ट आयरलैंड ओडीआई में, एक में तेईस एक में दो। उससे पहले टी ट्वेंटी में इक्कीस और बाईस, वो लोअर रैंक की टीम्स के अगेंस्ट हुआ था। तेईस का एवरेज है ओवरऑल टी ट्वेंटी में। धुरुरु का सिर्फ सत्रह का एवरेज है, बट आपको पता है धुरुरु ना बैटिंग नीचे करते थे। रिसेंटली ओडीआई में इन्होंने अच्छा खेला, एक में फोर्टी सिक्स, दो इनिंग्स में ग्यारह सोलह। प्लस सबसे इंपॉर्टेंट बात है फील्डिंग फर्स्ट, ये विकी से आपको पॉइंट्स प्रोवाइड करेंगे। डिफेंशियल प्लेयर है, फील्डिंग फर्स्ट ले सकते हो, सब एमी हंटर को लेंगे, आप डिफेंशियल धुरुरु को ले सकते हो, बट फील्डिंग फर्स्ट। मुगेरी ट्रिपानो दोस्तों, इन्होंने 42 टी ट्वेंटी आई में आठ सौ चौवालीस रन बनाया, रिसेंट रिकॉर्ड डिसेंट है, फिलहाल मैं नहीं लूँगा अपनी टीम में। एशले नदीरिया बहुत अच्छी प्लेयर है, बट स्लाइटली स्लो क्रिकेट खेलती है, बट ये फील्डिंग फर्स्ट पॉइंट्स देंगे। रिसेंटली ओडीआई में पच्चीस इकतालीस सैंतालीस सबसे ज़्यादा इनफॉर्म बैटर थी दोनों टीम मिला के, तीनों मैच में इन्होंने ट्वेंटी प्लस स्कोर बनाया। एंडलोवू दोस्तों बॉलिंग फर्स्ट होता है ना, इनको कैप्टन भी बना सकते हो, अटैकिंग क्रिकेट खेलती है दोस्तों। तेईस टी ट्वेंटी में तेईस विकेट इकसठ ओवर तीन सौ इकसठ रन। ओडीआई में इन्होंने हर मैच में दोस्तों बॉलिंग से कुछ ना कुछ परफॉर्मेंस दिया, इवन बैटिंग से भी हिटिंग करते हुए दिखा है। बॉलिंग फर्स्ट कैप्टनसी बनाओ, ball second just as a player रखो। मुजाजी को मैं फिलहाल नहीं लूँगा। प्रीशियस मरांगे, इनका टी ट्वेंटी में 46 मैच में 46 विकेट है, डिफरेंशियल प्लेयर रहेंगी, कैप्टन भी रहेंगी, but bowling first, bowling second just as a player रखो, not as cap VC, ठीक है। तशुमा बॉल फर्स्ट डिफरेंशियल रख सकते हो, तेईस मैच में सत्ताईस विकेट, ये भी डेथ कराती है। रिसेंटली ओडीआई में इन्होंने भी दो विकेट दो विकेट, जब जब बॉलिंग फर्स्ट किया ना अच्छा बॉलिंग किया। इवन प्रीशियस मरांगे बोलो या फिर तशुमा बोलो, बॉलिंग फर्स्ट बहुत तगड़ा बॉलिंग किया इन्होंने, ठीक है। यहाँ से अगर आप देखोगे ना दोस्तों तो Sibanda left arm medium bowler है, टी ट्वेंटी में सैंतीस मैच में चौवालीस विकेट, बॉल फर्स्ट करक डिफरेंशियल है। ओडीआई में एक ही मैच में इन्होंने अच्छा विकेट निकाला, बॉलिंग भी उस मैच में अच्छा डाला, मेडन भी डाला था, मोस्ट प्रोबेबली वो बॉल फर्स्ट था। बॉल सेकंड दोस्तों परफॉर्मेंस अच्छा नहीं था इनका। चिपारे फिलहाल मैं नहीं लूँगा, छः टी ट्वेंटी में सोलह ओवर में चार विकेट है, ओडीआई में एक मैच में तो बॉलिंग ही नहीं डाला। मभेरा, इन्होंने ना ओडीआई में बॉलिंग डाला और तगड़ा बॉलिंग डाला, दो विकेट भी निकाला। उससे पहले इन्होंने जीरो विकेट निकाले थे टी ट्वेंटी में एक मैच खेलते हुए एक विकेट। ये आपके लिए ना मभेरा एक डिफेंशियल प्लेयर रहेंगी, बट मैं क्लियरली बता रहा हूँ बॉल फर्स्ट, बॉल सेकंड नहीं, ठीक है। वानजुरा, एशले मजविशिया ग्रैंड लीग चॉइस रहेंगी, इग्नोर करेंगे, एक बार चेकआउट कर सकते हो दोस्तों। ग्रैंड लीग में यूज़ करना इनको, बट मभेरा को ग्रैंड लीग में बॉल फर्स्ट जरूर यूज़ कर सकते हो। हेड टू हेड में क्या हुआ था, एक सौ सैंतीस बनाया था आयरलैंड वोमेन छः विकेट से बीस ओवर में। ओला पेंडरगिस्ट अट्ठाईस बनाए थे, 2022 का मैं बात कर रहा हूँ। पेंडरगिस्ट उसमें अट्ठाईस, रेबेका स्टॉकल छब्बीस, लॉरा डिलानी बाईस, एमी हंटर उन्नीस। बेस्ट बॉलर मैगवेयर और आयरलैंड के लिए दो विकेट ईच। एमा रिचर्डसन जो अभी न्यूजीलैंड में डोमेस्टिक खेलती है, कारामुरे एक विकेट ईच। जिम्बाब्वे वुमेन एक सौ तैंतीस पे छः बीस ओवर में, ओके। टॉप स्कोरर कौन था, शर्न मेयर्स थर्टी नाइन, इकतीस मुसंडा, अठारह था नोकोमोका, सत्रह था मुपाचिक्वा। बेस्ट बॉलर उसमें कौन थे दोस्तों, सिबांडा और एंडलोवू दो wicket each, Precious Marange, A Mazvishia one wicket each, Mazvishia Marange का वन विकेट, सिबांडा एंडलोवू का दो विकेट ईच। बट उसमें कब क्या क्या था, जिम्बाब्वे ने बॉलिंग फर्स्ट किया था, कीप it in mind, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग ड्रीम इलेवन टीम में। लाइक नहीं किया तो लाइक करना, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना और जुड़ जाना Telegram Channel.
गाइस फिलहाल जो मेरा ड्रीम इलेवन का टीम रहेगा ना, उसमें मैंने धुरुरु को लिया अपनी टीम में। देखो मैं इनको नहीं लूँगा मोस्ट प्रोबेबली, फिलहाल मैंने रखा है फील्डिंग फर्स्ट रख सकता हूँ क्योंकि ये फील्डिंग से कुछ पॉइंट्स दे सकते हैं, 20-25 पॉइंट ये फील्डिंग से दे सकते हैं, फिर बैटिंग से अगर 10-15 रन बना दिया तो 30-35 पॉइंट मिलेगा। जस्ट फॉर दिस मैंने इनको रखा, शायद आफ्टर टॉस कोई मुझे डेफिनेट चॉइस मिले तो लूंगा। हंटर मस्ट पिक है, गैबी लुइस मस्ट पिक है, ओके, लॉरा डिलेनी मस्ट पिक है, तशुमा देखो बॉलिंग फर्स्ट जहर पिक है, बॉलिंग सेकंड सोचूंगा। एंडलोवो बॉलिंग फर्स्ट जहर पिक है, बॉलिंग सेकंड भी सेफ है तो रख लेना है, ठीक है इनको। यहाँ से दोस्तों अगर देखेंगे तो पी, आ, मरांगे वेरी डिसेंट चॉइस है, मैंने रखा। कैप्टन केली को बनाया, वाइस कैप्टन मुरे को बनाया। एवा कैनिंग हमारे पास देखो सरगेंट मुझे लगता है नहीं खेलेंगे, और इनके जगह ना इस मैच में आपको खेलते हुए कौन देख सकती है पता है, मैं चलो आपको दिखाई देता हूँ। इस मैच में आपको सरगेन के जगह ना खेलते हुए दिखेंगी। यहाँ पे आपको मैंने आपको बताया भी था ये कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, डलजेल, यस डलजेल, ये टी ट्वेंटी आई में खेलती है और ओडीआई में सर्जन खेल सरगेन खेलती है। तो दोस्तों डलजेल खेला तो उसको मैं ले लूँगा सरगेन की जगह, वो भी एक विकेट टेकर है लाइक डलजेल सरगेन, ठीक है। फिलहाल ये रहेगा कवरेज। कुछ और भी प्लेयर्स है जैसे कि एक हो गया यहाँ से मैरी एनी ओल्ला पेंडरगिस्ट, कमाल की चॉइस रहेंगी और इस मैच में ये वन डाउन खेलेंगी तो यूज़ कर सकते हो, ठीक है। लीपोल नहीं खेलने वाली है मोस्टली, मुसोंडा ये ओपन करेंगी, लेना है तो लो इनको। यहाँ से आप ले सकते हो दोस्तों डेम्सी को बॉल फर्स्ट एक अच्छा चॉइस रहेगा। बॉलिंग फर्स्ट सिबांडा ट्राई कर सकते हो, जिम्बाब्वे से वेरी लेस सिलेक्टेड है सिबांडा, ठीक है, इनको भी यूज़ कर सकते हो। फिलहाल ये रहेगा कवरेज इस मैच के साथ साथ अगले मैच के कवरेज अपडेट डेमो टीम के लिए जुड़ जाना टेलीग्राम, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा। Thank you दोस्तों, मिलते हैं मैच टाइम पे टेलीग्राम पे। Thank you.